नमस्कार, InKhabar में आपका स्वागत है। दिल्ली एनसीआर के अहम हिस्से ghaziabad में बुधवार को एक बड़ा हादसा हो गया। गैस सिलेंडर फटने के कारण तीन मंजिला मकान ढह गया। इस हादसे में दो बच्चों समेत तीन लोगों की मौत हो गई, वहीं पांच लोग मलबे में दब गए। सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंच गई और राहत और बचाव कार्य में जुट गई। स्थानीय लोगों की मदद से सभी को बाहर निकाल लिया गया है और अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जहां पर तीन की हालत अभी भी नाजुक बताई जा रही है। घटना लोनी के निठौरा बबलू गार्डन की है। लोनी में सिलेंडर हादसे पर सीएम योगी आदित्यनाथ ने दुख जताया है। साथ ही घायलों के बेहतर इलाज के लिए अधिकारियों को निर्देश दिए हैं। मौके पर राहत एवं बचाव कार्य जारी है। बता दें, ghaziabad के लोनी इलाके के बबलू गार्डन कॉलोनी में अचानक उस वक्त अफरा तफरी का माहौल हो गया जब वहां स्थित एक मकान में जोरदार ब्लास्ट हुआ। जैसे ही लोगों ने ब्लास्ट की आवाज़ सुनी, ब्लास्ट इतना भयावह था कि आसपास की ज़मीन भी दहल गई। लोग दौड़कर मौके पर पहुंचे तो लोगों को पता चला कि मकान में चाय बनाते वक्त गैस का सिलेंडर फटा है। फिलहाल मिली जानकारी के मुताबिक मकान के अंदर करीब नौ लोग मौजूद हैं। सिलेंडर फटते ही तीन लोगों की मौके पर ही मौत हो गई। ऐसी तमाम खबरें जानने के लिए आप जुड़े रहिए InKhabar के साथ।
InKhabar चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।